नमस्कार मित्रो आप सभी का आपके अपने यूटूब चेनल जीके हेलप विद जारवे पर हार्दिक अभिनंदन एवम स्वागत हैं मित्रो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्री बीएस्टिशी और पीटट एक्जाम 2020 के लिए राजस्तान समाने ग्यान के मोस्ट एक पुछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा तो वीडियो को स्टार्ट करें से पहले आप से नवीद रहेगा कि आपने अभी तक यूटूब चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे सब्सक्राइब जुरूर करें और में बने हुए बैल आइकन को भी जूरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो प्लोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएं चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फैस्ट कोस्तन आपके समने मेवार के स्वाभिमानी माराजा फते सिंग को 1903 इसवी में दिल्ली दिरबार आयुजित हो रहा था वहां पर जाने से माराजा फते सी एको रोका था केसरी सिंग बारट ने इस कोस्तन का बी ओप्सन राइट है बहुत इपोर्टन कोस्तन है बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है तो यह आपको याद रखने है चलिए नेस्ट कोस्तन है र बयाना का किला किस जिले में इस्तित है बते मित्रों आपके सामने दोलपूर बर्थपूर क्रोली स्वाइमादुपूर तो मित्रों बयाना का किला बर्थपूर में इस्तित है इसका बी ओप्सन राइट है अगला कोस्तन है बीलवाडा में मेवार टेक्स्टाइल शिटी न नमक वस्तर उद्योग एक भीलवाड़ा में और इसकी स्थापना किये थी 1938 सिस्वी में इस कोस्टन का बी ओप्सन राइट है मित्रो बिलवाड़ा को टेक्स्टेल शिटी के नाम से भी जाना जाता है और राजस्तान की वस्तर नगरी के उपनाम से भी जाना जाता है यह आपको ध्यान रखना है चलिए नेस्ट कोस्टन है जेसल मेर में सरव हितकारी वाचना लेकी स्तापना किसने की थी बते मित्रों बहुत एपोर्टन कोस्टन है सरव हितकारी वाचना लेकी स्तापना कांपर कीगी की जेसल मेर में और किस के द्वारा यह की गी थी सागरमल गोपा के द्वारा इस कोस्टन का बी ओप्सन राइट है चलिए अगला कोस्टन है सागरमल गोपा की प्रमुक पुस्त कौन सी है बते हैं मित्रों सागरमल गोपा यह जेसल मेर के परसिद करांतिकारी थे और इनकी ज और अलग लग यह पुस्त के के एक्जाम्स में पूछी गई है तो यह आपको याद रखनी है अगला कोश्चन है कि किस अस्तान का नहान उत्सव प्रसीद है नहान उत्सव मित्रों यह फेमस है कोटा के सांगोद नमक्स्तान का इसका स्वी ओप्सन राइट है चली अगला कोश्चन है टहला की छत्रियों का समंध किस जिले से है टहला की छत्रियां यह मित्रों अलवर जिले में इस्तित है इसका बी ओप्सन में राइट है कटा बुंदी 12 तथा जलावाढ के उत्तरी बाग में बोली जाने वाले बोली कौन सी है मित्रो कटा बुंदी 12 तथा जलावाढ यहां पर बोली जाती है हडुती बोली इसका सी ओप्सन which जै अगला कोस्तवन राजपुटाने का इतियास पुस्तक के लेख कों जैं है इस कोस्टन का ओप्षन ए राइट है चलिए नेश्ट कोस्टन है कभी सुर्यमल की रचना है किस बोली में हैं बताए मित्रों कभी सुर्यमल मिसर्ण की जो रचना है मित्रों वो यह हडूती बोली में इस कोस्टन का ओप्षन ए राइट है चलिए बारवा कोस्टन है निम्ह लिखित में से कौन सी रचना मीरा भाई की है तो बात करें इनमे से मीरा भाई की जो रचने हैं वो है पदावली इस कोस्टन का D option right है चलिए अगला कोस्टन है राजस्तान की सीमा किस राज़य से सरवाधिक लंबाई में लगती है सरवादिक लंबाई में राजस्तान की सीमा लगती है मद्यपरदेश राजे के साथ इस कोस्टन का भी ऑप्सन राइट है मद्यपरदेश के साथ कितनी लगती है राजस्तान की सीमा पंजाब के राजस्तान के साथ दो जिले सिमा बनाते हैं और राजस्तान के भी पंजाब के साथ दो जिले सिमा बनाते हैं यह आपको याद रखना है अगला कोस्टन है बान गंगा नदी राजस्तान के किन तीन जिलों में बैती है तो मित्रों यह जो बान गंगा नदी है यह यह वैटिया राजस्तान के जो तीन जिले जेपुर दोसा एबंबड पूर में इसका ओप्शन ए राइट है चलिए अगला कोस्ट नहीं राजस्तान का मुख्यस चीव कोन है कि परजेंट टाइम में जो राजस्तान के मुख्यस चीव वह वह मिट्रो राजीव सवरूप इसक राजस्तान के पूर्वी बाग में अधिक लोग प्रिया इस कोस्तन का डी ओप्सन राइट है अगला कोस्तन है इन में से कौन सा राज्या है जो सोर उर्जा प्रियोजना से जुड़ी गृड सुरूग करने वाले राज्यों की सुची में पहले स्थान पराता है राजस्तार इसका बी ओप्सन राइट है अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके चलिए अगला कोश्चन हाली में जारी कीगी राजस्तान की खनीज नितिव के उनसार 2015 में अवेद खनन पर सजा दो वर्स से बढ़ाकर कितनी के गई है आप सभी को पता है राजस्तान में अवेद खनन बहुत अधिक होता है और सजा जो दो वर्स से बढ़ाकर के गई है वो के गई है पांच वरस तथा जुर्माना कितना है 25,000 रुपे इसका भी ओप् ुमारे देस this question का बी ओ ह्संड राथ है कि अगला कोस्ट नहीं बिसलदेव की प्रेमिका राजमती कहां चान के साशक की पुत्री थी बते दो बीसलदेव की जो प्रेमिका थ इस्तुरपे दोहरा कुंर से एडी तक पेने जाने वाला वस्तर है राजस्तान में इस तरियों द्वारा कमर से एडी तक पेने जाने वाला वस्तर है गागरा इस question का C option right है अगला question है उंट समारोई का आयोजन राजस्तान में किस जिले में होता है उन्ट समारौ है या उन्ट मौसव एक बात है मित्रो इसका आयूजन होता है राजस्तान के b कर निर जिले में इस कोश्टम का उप्षन अ राहिट है चलिए ये अगला कोस्टम राजस्तान में गोबर से घर की दिवारों पर गोबर से घर की दिवारों वाच चबूतरे पर क्या बनाया जाता है उप्सन आपके सामने है फड़, पानना, सांजी, मांडना बते है मित्रो तो मित्रो गोबर से घर की दिवारों वाच चबूतरे पर बनाया जाती है सांजी इसका C उप्सन राइट है इपोर्टेट कोस्टन है एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है तो आपको याद रखना है चलिए नेश्ट कोस्टन है कुल देवी बाण माता की अराधना राधना राधना होती है तो मित्रो बाण माता की जो अराधना होती है राधना में वो होती है मेवाड में इस कोस्टन क के राइट हैं अगला राजस्तान में किस स्थान पर बोद चितालियों के अफसेस मिलते है बोफ चिताल्यों के जो अफसेस मिलते है वो मिलते हैं मित्रो बिराट जेपुर सझे इस कोस्चन का ब्हुत बार एकजाम में पूछा गया थो आपको याद रखने हैं यह जलिए नेस्ट कोस्टन राजस्तान में दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आप सख समझते थे तो मित्रो राजस्तान में दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आप सख समझते थे गरू द्वारा मारक दर्शन इस कोस्टन का भी ओप्षन राइट है अगला कोस्टन है सत्य सब ग्याओं का मूल है यह कथन है मित्रो आरे समाज का किस को स्थन का डी ऑप्षन राइट है गहात है चलिए निम्बारक संपर्दे की प्रमुक गदी राजस्तान में कि सस्तान पर है निम्बारक संपर्दे की जो प्रमुक गदी है वो है मित्रो किसंगड अजमेर में इस कोस्टन का डी ओप्षन राइट है अगला कोस्टन है एक राठोड सरदार ने राजस्तान में सरपर्थम उंट प्रयोग किया और गोरक्चा भी की वैकोन था एक राठोड सरदार ने राजस्तान में सरपर्थम उंट प्रयोग किया और गोरक्चा भी की वो थे मित्रो पाबुजी लोग देवता पाबुजी इस कोस्टन का बी ओप्सन राइट है यहा आपको ध्यान रखने में अगला कोस्टन राजस्तान में विश्नवी पंथकी इमानिता है तो मित्रो इसका डी ओप्सन राइटा उप्रोक्त सभी अपमान सैकर भी द्रम के मारग पर चलना हरे वरक्स नहीं काटने चाहिए सदेव सालिनता वे संतोस का पालन करे यानि कि इस कोस्टन का D option राइट है अगला कोस्टन राजस्तान में अलग 25 तथा प्रमार्थ विचार जैसे ग्रंथों के लेख कोन से संता है बदे मित्रों अलग 25 तथा प्रमार्थ विचार जैसे ग्रंथों के लेख के मित्रों चतुर सिंग जी इस कोस्टन का B option राइट है चतुर सिंग जी चले नेश्ट कोस्टन है राजस्तान के हाडूती छेतर में अत्यंत उमंग वै उत्साय से मनाया जाने वाला त्यार कोन सा है बते मित्रों, हाडुती छेतर में अत्यांत उमंग वै उत्साएक से मनाया जाने वाला त्यार है दसेरा इस कोस्टन का बी ओप्सन राइट है चलिए अगला कोस्टन है किस सिलालेख में चोहानों को वत्स गोतर का ब्रामन का गया है बते हैं मित्रों किस्ट सिला लेक में चोहनों को वत्स गोत्र का ब्रामन कागिया है तो यह कागिया मित्रों बिजोलिया का सिला लेक में इसका सी ओप्सन राइट है अगला कोस्टन राजस्तान में अलाउदिन खिलजी की मस्जिद किस स्थान परस्तित है राजस्तान में अलाउदिन खिलजी की जो मस्जिद है वो एमित्रो जालोर में इसका B-Option राइट है चलिए अगला कोस्ट ने बसंत पंचमी कब मने जाती है बताए मित्रो बसंत पंचमी कब मने जाती है तो ये मनेजतिया माग सुकलप पंचमी को इसका C option right है चलिए next question है राजय सरकार दुआरा एक अध्यादेस जारी कर किस मंदिर ट्रस्ट का अधिगरेंड किया गया है बदे मित्रो राजय सरकार दुआरा एक अध्यादेस जारी कर मंदिर ट्रस्ट का अधिग्रयन कर लिया गया तो याद रखना सामलियाजी मंदिर ट्रस्ट चितोडगड का इस कोस्टन का बी ओप्सन राइट है अगला कोस्टन है राजस्तान में लाख के आबुषनों खिलोनों और कलात्मक वस्तूं का निर्मान काम पर होता है राजस्तान में लाख के आबुशनों, खिलोनों और कलात्मक वस्तुरों का निर्मान होता है मित्रो उद्यपूर में इसका भी ओप्सन राइट है चलिए अगला कोस्टन राजस्तान के एक मातर लोग देवता जिनके नाम पर डाग टिकेट जारी किया गया है तो मित्रो इसका ऑप्सन राइट है देव नर्हेंण जी चलिए अगला कोस्टन राजस्तान में नागवंस यह बगडावतों का देवमाली गाम किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है तो मित्रों ये जो देव माली गाम है यह बसा हुए खारी नदी पर इसका बी ओइप्सन अराइट है चलिए नेस्ट कोस्टन है राजस्तान में चितोड़गड़ के गिरी दुरुग का निर्मान किसpex ने करवाय था तो चितोडगड का जो गीरी द्रूग है इसका निर्मान करवाया था चित्रांग मोरे ने चितोडगड द्रूग है इसका निर्मान किस ने करवाया था चित्रांग मोरे ने इस कोस्टन का भी ओप्सन राइट है और ये चितोडगड द्रूग है मित्रो ये मेशा के पठार प अगला कोस्ट ने राजस्तान के किस दुरुग की उंचाई था विसालता के लिए कहा जाता है कि इसे देखने पर पगड़ी गिर जाती है ये कोस्ट इपोर्टेंट है एकजाम में पूछा गया है तो मित्रो ऐसा कहा जाता है कुम्बलगड़ दुरु के बारे में कि इसे देखने पर पगड़ी गिर जाती है अगला कोस्टन है मिवार सेली की विसेस्ता है तो मित्रो परमल जैसे नितर है इस सेली की परमुक विसेस्ता रागमाला का चितर है लाल वै पिले रंग का अधिक प्रभाव है उपरोक्त सभी इसका डी ओप्सन राइट है ज्यान देना परमल जैसे नितर है इस सेली का जो पर अगला कोस्तन है काली बंगा सबेता के लोग किस लिपी का प्रियोग करते थे काली बंगा सबेता मित्रो हनुमानगर जिले में स्तित है और यहांके जो लोग थे वो सेंदव लिपी का प्रियोग करते थे इसका D option right है चलिए नेक्ट कोस्त ने बिराट में किस सब्वेता के अफसेस पाए गए हैं इसका सी ओप्सन राइट है अगला कोस्त ने बिजोलिया सिलाले की स्तापना किसके द्वारा की गई तो मित्रों विजोरिया सिलालेग की जो स्थाप ने वो जेन स्रावक लोल्लक के दुआरा की गए थी इसका ईफ आफ राइट है अज का नतीन क कोस्टन राजस्तान का प्राठ्चिन तम उलालेग कौन सा है राजस्तान का जो प्राचिंतम सिलाले का है वो है मित्रों बढ़ली का सिलाले कि इस कोस्टन का भी ओप्सन राइट है तो मित्रों यह थे most important 50 कोस्टन आपको यह वीडियो कैसा लगा यह वीडियो के कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएं और इन 50 समयन ग्यान से समंद्दिते नोट्स मिलते रहते हैं तो इसे जुरूर जोइन करें चलिए बात करते हैं लाश्ट वीडियो में जो आप से कोस्टन पुछा गया था कि सुमेल का युद की जिनके बीच लड़ा गया उनके नाम है तो मित्रों सुमेल गिरी का युद है राम माल आज का कोस्टन है वैच इनी यात्री जिसने बिनमाल की यात्रा की थी कोन है उप्सन आपके सामने सायूंगन अवेंश्वांग फयान इन में से कोई नहीं तो इस क्वेस्टन का जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में करना है